एमेल दे आसपास नजाइश रा मिली है यह दासी एक F.I.R पेड़ी मिया खान ठाने दे विच अंजान लोका दे खिलाफ क्योंकि उते कोई सानुए हो जाए आदमी नी मिलिया उद्रियादा अलाका मंडदा अलाका है उना दे खिलाफ असी एक F.I.R दाश कराई है है किने कुल epaन की इस इतुकु आभी कुछ आदू साथी क्यां शाथी कोई आतो सतर बं firmaken और साथी अपनी इसी लूक ने भी लेग टे एंसर लेकिने इंफिर मे ने के के चोना दे टाइम दे ते चोना दे वेच वरतें दे लिए ते शिराब बन रही है तो ये साथ ये टीम कई सी की आसी इदी बकैदा प्लैनिक कीती सी लोकल सी एई स्टाफ ना मिले के तो उस तो बाद इस ओपरेशन नो अंजाम देता है परपस के तुसी की समझे दे वड़ी मातरा चाहिए ना मटीरियर मिलना की परपस हो साथ ना मैं पहले ना दस्या के सानू ही इंफरमेशन मिली ही कि ए जड़ी श्राब है चोना वेचे बरती चाहिए गुजरात के खेड़ा जिले के ड़कॉर शहर में भववन्स कॉलेज के मैदान में खेड़ा संसदेपू सिंग चोहान और जिला प्रणचायत के प्रमुक जैंती भाई के अध्धक्षिता में अंतराश पतंगुच्सभ मनाया गया आपको बता दे कि इस प्रसंग में कि जोन के छे जिलों में पूलिंग बूतों पर पैरा मिल्ट्री फोर्स तैनात की गई है और किसी भी अप्री अगटना को रोकने के लिए फोर्स हर समय तायार है जालंदर आईजी जोन एल केई आदव ने बताया कि जालंदर जोन में छे जले पड़ते हैं जिसमें जालंदर कपूर्थला नवाश शहर होशियार पूर लुध्याना खना आते हैं और इन में 25 वधानसभाश शेतर हैं आपको बता दे कि इन वधानसभाश शेतरों में 5138 पूलिंग बूथ हैं और सुरक्षा की नजर से इन बूथों पर पंजाब पुलिस के करीबन 9000 करमचारी तैनात किये गए हैं और करीबन 95 में अर्धसैनिक बलो की कमपनियां सुरक्षा के लिहास से लगाई जाएंगी ताकि चुनाओ प्रकिर्या शांत में तरीके से करवा आँज जोन जलंधर के एरिया में हमारे छे जलिय आते हैं जलंधर का रूरल एरिया खुशियारपूर, कपूर्थला, लोध्याना का रूरल एरिया lightning खानग और ब्नवा शहर इन छे जिलिव में हमारी 25 Assembly Constituencies कबर होती है और इस 25 Assembly Constituency में 5138 पोलिंग भूत है और 5138 में से 1695 आज की डेट में Vulnerable के तोर पर अकाउंट किये गाए है लेकिन Vulnerability एक Dynamic Concept है तो ये प्रासेस भी चल रहा है तो ये संख्या भी बढ़ भी सकती है जम्मू में माता वैशनुदेवी के दर्शनों को जहां हजारों की संख्या में भगचन माता के दर्शन करने आते हैं वही कुछ लोग किनी कारण वर्ष बमार भी हो जाते हैं लेकिन कुछ बेमारियां ऐसी होती है कि भक्त जनों की जान पर बनाती है आपको बता दे कि ऐसा ही मामला जोई सोनी के साथ सामने आया जो की मातर आठ वर्ष का महाराष्ट कारव रहने वाला है आईए डालते हैं इस पर एक्विशेशन आपको बता दे कि जोई अपने माता पिता के साथ विशनुदेवी के दर्शन के लिए कट्रा पहुँचे तो पेट में दर्द की शिकायत की यह तो मालूम हुआ कि छोटी आढ़़ी काफी मात्रा में गल चुकी थी जिनकी वज़ा से जोई को जान का खत्रा भी था जिसकी वज़ा से उसका ऑपरेशन करना नहायत ही जरूरी था आपको बता दे कि डॉक्टरों की टीम ने आखिर जोई का ऑपरेशन कर उसकी जान बचा ही ली जोई अपने माता पेता के साथ सुख में जीवन वेतीत करा है वही जब इस वेशे पर डॉक्टर से बाचीत की गई तो डॉक्टर मनोज गुपता जिन्होंने जोई का ऑपरेशन किया उनका कहना था कि इस तरह की बिमारी बहुत ही कम लोगों में पाई जाती है लेकिन जो लोग इस तरह की बिमारी से ग्रस्त होते हैं उनका इलाज करना बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि इस बिमारी के बारे में बहुत ही कम लोगों को पता होता है और इस बिमारी का पत जम्मू में यहीं कट्रा में तो वहां उसका तबे ठीक नहीं हुआ तो यहां है हमें आट ते दस दिन रहना पड़ा डॉक्टर साब का कहना है कि दस आदे घंडे में इसका उपरेट करना पड़ेगा दुसरा इससे इलाज नहीं है तो तुरंद डॉक्टर मनज गुपता सर उसको आपरेट को ले हमारे परमिशन लेकर उन्होंने उसको आपरेट को ले बाकि यहां पर कोई भी दिक्कत मदलब कोई दिक्कत नहीं आई यह एक इंटरनल हर्ण होता है आंतों में रुकावट का जो की एक बहुत ही रेर कंडिशन है बहुत कम मरीजों में पाई जाती ह अगर हम सौ मरीज देखते हैं इंटर्स्टीनल अव्सक्ष thriksan के तो उसमें लज दन 5% पेशेट्स में इंटर्नल हर्णिया पाया जाता है तो ये बच्चा हमें एक टाइप है इंटर्नल हर्णिया की जिसे हम ट्रांसमीजेंट्रिक इंटर्नल हर्णियेशिन बोलते हैं उससे प्रेयजिकशन के साथ आया था, इसके समाल गैंदरीन कि झाला भाउल तो उसमें small bowel, जो small intestine था, जो छोटी आन थी, उसका कोई 7 से 8 feet जो छोटी आन थी, वो gangrenous थी. तो उसको हमने gangrenous portion को काट के, और बाकी दो portions, जो normal healthy portions थे, छोटी आन के, उनको आपस में जोड दिया था. गैंगरीन की वज़ा से शरीर में काफी infection था बच्चे के, जो आहिस्ता आहिस्ता operation के बाद settle हुआ, और वो 6-7 दिन के बाद हमने निश्चास के. और अब समय हो चला आपसे इजाज़त लेने का, अगले बार फिर हाजरूंगे, कुछ ताज़ा तर इन खबरों के साथ अब तक के लिए देखते रहे हैं, एटीवी निउस, नमस्कार.